ए इधर रहे, आज अख्रोट का दिन अच्छा जा रहा है, पर कल ऐसा नहीं था, और कल का भी हमें पता नहीं, इसकी बिमारी ही कुछ ऐसी है, पर यहाँ पे उस बिमारी के लिए नहीं आया था, हाँ, यह जरूर है, जिस घटना की वज़ा से यहाँ पे पहुंचा है, इसकी पहले उस घटना के बारे में जानते हैं, अख्रोट को उसके परिवार ने सडक पर मढने के लिए छोड़ दिया था, रजनीश जी जो उस परिवार के पडोसी थे, उन्होंने उस बेचारे को सडक पे कुछ दिनों तक भटकते हुए देखा, और उसकी मदद करने का फैसला कल मैं ने उसकी कंडिशन जाकर देखा था, तो फीडिंग की भी विवस्ता भी नहीं थी बहाँ पर, और मेंज भी बहुत जादा बढ़ गया हुआ था, ओल्ड एज भी है जो फुट है और उसके टेस्टिकल्स पर इंफेक्शन भी है, तो आज उसको यहाँ पर लेकर आया है और हमने उसकी ट्रीटमेंट को स्टार्ट कर दिया है, तो अंगल इंफेक्शन की ट्रीटमेंट दे रहे हैं उसको, स्कीन इंफेक्शन की ट्रीटमेंट दे रहे हैं उसको और उसके वून्स हैं उनकी ट्रीटमेंट की जा रही है हमने उसका treatment स्टार्ट तो कर दिया लेकिन अख्रोट को सिर्फ बाहरी घाव नहीं थे उसे कुछ बहुत गहरे अंधरूनी घाव भी थे अख्रोट लगबग 12-13 साल का होगा और उसने पूरी जिंदगी आराम से घर में ही गुजारी थी लेकिन जब एक दिन उसकी सेहत बिगडने लगी उसके परिवार को उससे सड़क पे छोड़ देना जादा आसान लगा परिवार के साथ छोड़ देने की वज़े से अख्रोट में जो भी जीने की अच्छा थी वो भी मर गई वो कभी हमसे आखे भी नहीं मिलाता था सिर्फ नीचे देखता रहता, हिलता भी नहीं हम जब भी डॉक्स को ट्रीट्स देते हैं तो वो बहुत ही एक्साइट्मेंट में खाते हैं लेकिन अख्रोट खाना खाने से भी मुकर जाता था तब हमें समझ आया कि ये डिप्रेस्ट है अब अख्रोट के डिप्रेशन का कारण तो बड़ा जाहिर सा है जो इसको दर्द दिया गया, जो इसको छोड़ दिया गया ये उस दुख से कभी उबर नहीं पाया पर देखिए जरूरी नहीं कि डिप्रेशन से उनहीं लोगों को हो जिनके जीवन में कुछ दुखत घड़त हुआ है डिप्रेशन किसी को भी हो सकता है और उसी अनुसार फिर उसका इलाज चलता है पर डिप्रेशन का कारण कोई भी हो, इलाज कोई भी हो तो डिप्रेशन का कोई ऐसा इलाज नहीं है सरदद की तरह की गोली ली और अगले दिन खतम इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम डिप्रेशन पेशेंट्स के साथ पेशेंट्स से पेश आएं क्यों अखरोड? यस, I agree, I know you do अब जब हम उसे घूमने जाने को कहते हैं तो वो जट से उड़ जाता है जलिया, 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 जलिया